हेलो दोस्तों, वेलकम तो स्लीपी क्लासेज तो आज का एक बहुत इंपॉर्टेंट हमारा सेशन रहेगा एक ऐसा टॉपिक जिस से रेलेटिड बहुत सारे डाउट्स, बहुत सारे एस्पिरेंस के बन में बैठे रहते हैं और एक ऐसा टॉपिक है जो की बहुत बेसिक नेचर का है जो हम economy की शुरुआत करते हैं, starting में ही इस टॉपिक के बारे में हम बात करते हैं जी हाँ बात कर रहे हैं हम national income accounting के बारे में तो GDP, GNP, NNP, ये क्या terms हैं, क्या इनके मतलब हैं, किस तरीके से calculate की जाती हैं कौन कौन से factors हम इसमें consider करते हैं, आज जिन सभी प्रशनों के जो जवाब हैं हमें यहाँ पर मल जाएंगे तो ये शुरुआत करते हैं, पहली चीज ये national income का concept कहता क्या है, क्या इसे हम समझने की कोशिश करते हैं तो basically ये जो concept है, क्या measure करता है, economic activity, किसी भी एक particular economy में अब जब वो चीज measure करेगा, तो किस तरीके से measure करेगा, कि as an indicator के तरीके से वो measure करेगा कि किस परकार से वहाँ पर किसी भी देश में progress हो रही है, कैसे वहाँ पर growth हो रही है कि अगर उस देश की national income बढ़ रही है, तो मतलब उस देश में विकास हो रहा है तो अब इसको tie किस के साथ कर दिया क्या था? आपके GDP के साथ कि जैसे जैसे देश की GDP बढ़ती जाएगी, gross domestic product जो कि भी हम discuss करेंगे जैसे जैसे वो value बढ़ती जाएगी, वैसे वैसे अब कहेंगे कि national income उस देश की वहाँ पर बढ़ रही है कि उस देश के दोरा, उस economy के दोरा, जादा पैसा यहाँ पर कमाया जा रहा है और साथ के साथ उस देश में विकास भी यहाँ पर हो रहा है इस पूरी preparation की जो अपकी starting जो journey रहती है हमेशा economy के, वो रहती है GDP के साथ कि GDP क्या चीज़ है, gross domestic product, represent करता है total monetary या फिर market value अब ये देखो, monetary या फिर market value का concept यहाँ पर क्यों डाला गया ये दो अलग-अलग terms यहाँ पर क्यों रखेगी है अभी मैं आपको बता रहा हूँ, बाद में आपको ये चीज़ को clarity भी आएगी बस अभी तक एक चीज़ याँ रखना, monetary जो value यहाँ पर represent कर रही है ये factor cost को कर रही है जो हम दुबारा factor cost और market prices की बात करेंगे तब आपको ध्यान आएगा और जो market value represent कर रही है वो आपके market prices को represent कर रही है बस इसपना ध्यान रखो अपार्ट सॉम दाट, total value of all the finished goods as well as services जो कि एक देश की boundary के अंदर कात रखते हुए produce किये गए है उन्हें हम यहाँ पर क्या मानेंगे कि वो उस देश की GDP का हिस्सा बन गए है कि वो उस देश की GDP को यहाँ पर represent कर रहे है again, total value of all the finished goods and services जो कि किसी एक देश की boundary के अंदर यहाँ पर तयार के गए है तो अगा simple example लो कि सर किस तरीके से कौन से goods and services की बात कर रहे हैं आप यहाँ पर तो अब भी आप यहाँ पर समले लिजे जोरत पड़ेगी दो आपके goods है, एक आपकी service है कुछ notebooks की जोरत पड़ेगी, कुछ pens की जोरत पड़ेगी और आपको कुछ online lectures की भी आपशकता वहाँ पर पड़ेगी ठीक है, तो मान लेते हैं जो notebooks है, उनका जो price है, 30 रुपे का है 10 pens की आपको यहाँ पर जोरत है ठीक है, तो उसके लिए 10 pens आपके लिए बनाए भी जा रहे है sorry, 10 notebooks यहाँ पर बनाए भी जा रहे है pen आपका 10 रुपे का है आप बहुत लिखने के शौकीन है, में जमसा रैटिंग भी बढ़ चड़के यहाँ पर कर रहे है तो आपके 20 pens तो यहाँ पर लगी जाएंगे ठीक है, उसके बाद आपने online lecture किसी का वेल किया एक ही lecture था जिसका price आपको यहाँ पर 500 रुपे का पड़ गया ठीक है, तो अगर मैं निकालूं कि यहाँ पर exactly कितनी value की goods and services produce हुई तो मैं कैसे निकालूंगा, कि मैं देखूंगा कितनी पहली बात quantity यहाँ पर produce हुई और क्या उसका price वहाँ पर चल रहा है ठीक है जी, तभी तो मैं निकाल पाँगो ना कि final value कितनी है, quantity भी देखूंगा, price भी देखूंगा तो इस case में अगर मैं कहूं कि 300 आपकी total notebooks की आपकी value है जो यहाँ पर produce किया गया, pens की value 200 यहाँ पर आ जाती है, और जो आपने services यहाँ पर avail की, कोई online lecture यहाँ पर देखा, जैसे अगर आप इस lecture को भी देख रहे है यहाँ आपके लिए free of cost है, बट अगर आप कोई और lecture भी देख रहे हैं, तो वहाँ पर आपने 500 रुपए दिया तो मतलब उतनी service आपने वहाँ पर avail की ठीक है, तो total अगर हम आँ यहाँ कहूं कि 1000 रुपे की values, सॉरी, 1000 रुपे का good and services यहाँ पर produce किया गया है, तो यह GDP यहाँ पर दर्शार है, तो इसी में फिर दो categories आ जाती है, पहली कैसी रहती है, nominal GDP, दूसरी आ जाती है, real GDP, तो आप बोलेंगे सर अभी यह क्या चीज़ है, तो अभी हमने क्या establish किया कि GDP के लिए हम क्या करते हैं, जो quantity of the good and services उसको multiply किसे करते हैं, price के साथ, ठीक है, अब मैं nominal के case में क्या कह रहा हूँ, nominal के case में यह कह रहा हूँ, कि भाईया, यह represent कर रहा है आपके current prices को, यह represent कर रहा है current prices को, कि जो current अभी prices चल रहे हैं, ठीक है जी, आपका 10 रुपे की notebook थी, sorry, 30 रुपे की notebook थी, 10 रुपे का pen था, 500 रुपे का online lecture था, ठीक है, वो उसके साब से आपने यहाँ पर calculate की, तो वो जितनी भी आपकी final value आई, वो आपका GDP nominal बन गया, या GDP at current prices यहाँ पर बन गया, ठीक है, अब अगला question मेरा यहाँ पर आपके लिए क्या आता है, अगला question मेरा यहाँ आता है, तो real GDP क्या है, तो real GDP basically क्या कह रहा है, यह कह रहे हैं कि हम किसी एक base year के prices को यहाँ पर use करेंगे, ठाकि actually में, हम जब भी GDP numbers देखें, तो हम यह पता लगा पाएं, कि यह जो particular component है, GDP की calculation में जो quantity की बात करते हैं, quantity मतलब कितनी number of goods यहाँ पर produce किये जा रहे हैं, ठीक है, अगर हम चाहते हैं कोई देश यहाँ पर विकास की और आगे बढ़े, तो मतलब वहाँ पर उनकी manufacturing capability बढ़ने चीए, अच्छे goods वहाँ पर produce करने चीए, ज्यादा तादाद में वहाँ पर produce करने चीए, ताकि वह उन्हें फर्दर export भी कर सकें, ठीक है, बट अगर हम किसी देश के GDP numbers को वहाँ पर देखें, इसमें हमने क्या बोला कि quantity into price हम उसके माधन से उसको वहाँ पर derive कर रहे हैं, तो उस case में हम क्या कह सकते हैं, कि शायद अगर किसी देश में inflation आ रही हो, तो शायद उसकी GDP वहाँ पर inflated देख रही हो, कह सकते हैं कि नहीं, उसी case में हमने real GDP के case में क्या कहा, कि हम एक base year के prices यहाँ पर use करेंगे, कि वैसे ही, अगर मान लीजिए, आज की date में यह prices चल रहे हैं, आज से 2-3 साल पहले, जिसका हमने base year माना है, नोट्बुक्स आपकी 20 रुपे की थी, पैन आपके 5 रुपे की थे, और यह आपका lecture जो था 300 या 200 रुपे, 300 रुपे यहाँ पर मान लेते हैं, उतने का था, तो उस case में value कैसे change उसाएगी, अगर quantity सेम ही है, अगर quantity में कोई फरक यहाँ पर नहीं बढ़ा है, तो value में किस प्रकार का change आएगा, उस तरी किसे हम यहाँ पर देख लेते हैं, तो GDP जो थी हो आपकी, 600 रुपीज ही वहाँ पर निख लेगी, जहाँ 1000 रुपे की GDP हमने देखी, as per the nominal, या फिर current prices के साब से, तो रियल GDP के साब समने क्या देखा, कि 600 रुपीज की ही यहाँ पर आपकी final goods and services प्रोड्यूस की गई है, अगर यहाँ पर quantity change होती गई, हम year by year उसको calculate कर रहे हैं, और year by year उसको compare भी कर रहे हैं, अगर GDP के numbers वहाँ पर change हो रहे हैं, रियल GDP के case में, जहाँ पर हमने prices को fix कर दिया है, तो उस case में क्या कह सकते हैं, कि जी हाँ यहाँ यहाँ पर quantity बढ़ाई जा रही है, उनकी जो production levels हैं वो बढ़ चुके हैं, तो यहीं चीज़ का आपको यहाँ पर जहाँ रहे हैं, और यही basic साथ difference भी है, nominal और real GDP के case में, फिर आप बात आती है कि NDP क्या चीज़ है, तो कभी भी अगर समझना हो, कि gross से net क्यों हम कैसे जा रहे हैं, simple सा transaction किस प्रकार से यहाँ पर देखा जाता है, कि आप उसमें से depreciation को minus कर दीजिए, आपके दौरा अगर कोई machines यहाँ पर utilize की जा रही है, जिसके माध्यन से आप इतने सारी goods and services पर यूज़ कर रहे हैं, तो भाया उनकी depreciation भी तो होगी, उनका wear tier भी तो होगा, जिसे हम क्या कहते हैं, consumption of fixed assets, COFA, इस प्रकार की terms भी वहाँ पर use की जाती है, तो gross domestic product से, अगर हमें net domestic product के उपर यहाँ पर जाना है, तो gross domestic product में से हमें depreciation को बाहर निकालना पड़ेगा, हमारे पास NDP की value यहाँ पर सामने आ जाएगे, जिसमें आपके indirect access of trading जहाँ पर include नहीं किया जाते हैं, और यह भी use किया जाता है as an economic analysis tool, कि यहाँ पर जो आपकी wear and tear हो रही है, आप उसको बाहर निकाल दे रहे हैं, उसकी value का आप बाहर कर दे रहे हैं, फिर आप effectively देख रहे हैं कि आपका exactly कितनी value की goods and services यहाँ पर produce होई है, तो यह इस चीज़ का भी यहाँ पर ध्यान रखना है कि NDP किस तरीके से calculate की जाता है, फिर आगे बढ़ते हैं, nominal और real GDP की case में, दोनों का differentiation, दोनों को compare करते हुए, टेबल यहाँ पर त्यार किया गए, अच्छा, हमने real GDP की case में क्या कहा, कि यहाँ पर आपका कोई एक base year लिया जाता है, और उसके prices को हम use करते हुए, GDP की calculation यहाँ पर करते हैं, तो currently, आपका 2011 से 12 का जो base year है, जो आपका financial year है, इस year को यहाँ पर use किया जाता है, ताकि आपकी GDP की calculation यहाँ पर की जा सके, ठीक है, तो दोनों की बिश्मिन का difference है, वो मैंने आपको बता दिया, कि आपकी evaluation इसकी current market price पर रहेगी, यह base market price पर रहेगा, effect of inflation, तो भया, normal GDP तो किसी तरीके से inflation को count में नहीं ले रहा, वो तो कह रहा है कि हाँ जी इतनी production यहाँ पर हुई है, तो वो हुई है, real GDP inflation से खुद को adjust कर रहा है, by taking base year prices during the calculation of GDP, expressed current market price में, वो आपका base year market price में, value of GDP definitely अगर inflation आ रही है, जाता ही देखने को यहाँ पर मिलेगी, ठीक है, तो market price जो आपका price उससे कम, अगर आपका base year का price रहेगा, तो real GDP की value कम देखने को मिलेगी, अज़ आप use कहां रहता है, तो यदि आपको quarters को compare करना न, 2023-2024 के first quarter को आप उन्हें compare करना है, 2022-2024 के last quarter के साथ, तब आप इस तरीकी की nominal GDP की values यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि prices में तो इतना फरक नहीं आयोगा न, effectively हमें किस चीज़ के बारे हम पता लग सकता है, कि भाया quantity जो produce की जारी है, उसमें कितना difference यहाँ पर create हुआ है, clear है, बट वहीं अगर हम बात करें, real GDP यहाँ पर कैसे use करेंगे, जब आपको financial years को यहाँ पर compare करना है, उसमें तो आपका inflation का थोड़ा levels उपर नीचे हो सकता है, ठीक है, तो वहाँ पर आपने base year के values निकालते हुए, आपने 2 years को यहाँ पर, financial years उनसे ज़्यादा को यहाँ पर compare कर लिया, तो economy growth आपका definitely, जो nominal GDP है, as such आप उससे growth यहाँ पर measure नहीं कर सकते हैं, since जो prices हैं वो current लिए जा रहे हैं, अगर inflation चल रही है, GDP की value inflated देखने को मिल रही हैं, definitely आपको अच्छे result देखने को नहीं मिलेंगे, आप exactly idea नहीं लगा पाएंगे, कि क्या हमारे देश की industry की capacity improve हुई है, क्या हमारे देश में जो goods and services है, उनका जो number है, क्या वो improve हुआ है कि नहीं, but real GDP के case में, आप definitely economic growth को यहाँ पर capture कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि आपने उसे inflation से adjust कर दिया है, by taking base year prices during the calculation, ठीक है, तो यह basic side difference आप जरूर धिहान में रखिएगा, बहुत बार कई बार आपके state pieces जैसे exams में, ऐसे questions पूश ले जाते हैं, अच्छा, कि राती यह बात कि यह GDP की calculation किस तरीके से की जाती है, तो basically तीन आपके methods यहाँ पर use के जाते हैं, पहला है आपका income method, कि आप एक तरीके से जितने भी देश के लोग हैं, उनके दौरा की जितना भी पैसा यहाँ पर कमाया जा रहा है, आप उसको एक साथ add कर देचे, आपके पास final GDP calculation निका जाएगी, कैसे, किसी एक व्यक्ती दौरा वहाँ पर आमदनी generate की जा रही है, तो वो तभी की गई होगी जब उन्होंने कोई चीज वहाँ पर create की होगी, उन्होंने किसी फैक्टरी में जाके काम की होगी, तभी तो उनकी income वहाँ पर generate हुई है, तो उसी के साब से हम income method भी यूज़ कर सकते हैं, फिर आता है आपका expenditure method, expenditure method कि आप एक तरीके से track कर लो कि कितना खर्चा यहाँ पर सभी के दौरा किया जा रहा है, फिर आपके पास final GDP की calculation निकल जाएगी, खर्चा अगर किया जा रहा है, तो किसी ना किसी तरीके की goods and services को consume करने के लिए किया जा रहा होगा, अगर आपके पास effective measures यहाँ पर नहीं है, जिसके मादन से आप जाके हरे goods में किस प्रकार की production है, क्या उनके prices चल रहे हैं, आप उनको capture नहीं कर पारे, तो आप expenditure method यहाँ पर लगा लिजी, आप easily track कर सकते हैं कि सभी की दौरा कितना खर्चा की जा रहा है, सभी को एक साथ जोड लिजी, फिर आती बात output method की, जिसे हम gross value added method भी यहाँ पर खहते हैं, जिसे हम discuss भी करेंगे, तो पहले दो तो आपके इस तरीके से, income method सभी की income calculate कर लो, add कर लो, आपके ज़ी डिपी का नमबर आ जाएगा, expenditure method, income नहीं calculate कर लो, तो आप एक काम कीजिए, सभी के खर्चें यहाँ पर देख लिजी, उसके साब से आपको आडिल जागा, किसके दौरा कितना पैसा खर्च की जागा है, तो इसमें जो important है, वो है आपका expenditure method, तो expenditure method में ही, ये चार components हैं, जो की use के जाते हैं, कौन-कौन से expenditure को consider के जागा है, पहला है, जो personal consumption वहाँ पर की जागा है, ठीक है, आपके goods, durable nature के हैं, furniture, car, जिन सबी चीज़ों के आप आप यहाँ पर खर्चा करें, services के उपर आप यहाँ पर खर्चा करें, तो definitely वो जो खर्चा है, वो आपके GDP का हिस्सा यहाँ पर बन जाएगा, फिर आती बाद business दौर और जो investment, firms दौर और जो investment यहाँ पर की जागा है, अगर investment की जारी है, तो definitely किसी ना किसी तरीके से कोई goods यहाँ पर generate किये जारे होंगी, अगर goods नहीं किये जारे होंगी, तो definitely कोई ना कोई fixed investment, capital assets की creation यहाँ पर की जारी होगी, तो अगर आप वो investment ट्राक कर लें, आपको पता लग जाएगा कितना खर्चा यहाँ पर हो रहा है, कितने नए goods and services प्रोड्यूस की जारी है, फिर आप देखे सरकार दौरा किस तरीके से खर्चा की जारा है, क्योंकि सरकार भी तो यहाँ पर बहुत important role play करती है, सरकार दौरा भी बहुत सारे initiatives यहाँ पर रखे जाते हैं, सरकार दौरा भी बहुत सारी manufacturing या पूरी industry में बहुत एहम role यहाँ पर निभाया जाता है, तो सरकार की spending को यहाँ पर track कर लिजे, बट in the end आपको क्या देखना पड़ेगा, कि यदि आपके देश में जो खर्चा किया जा रहा है, या कुई सी goods and services को consume करने के लिए पैसे खर्च किये जा रहे हैं, तो वो जो goods and services हैं, यदि वो यहाँ पर क्या हो रही हैं? Import हो रही हैं, यदि वो goods and services यहाँ पर import हो रही हैं, तो आपको उसे बाहर निकालना पड़ेगा, कारण वश, क्यूंकि हमने GDP के case में क्या कहा, कि जो services और goods हमारी देश की boundary के अंदर रहते हुए तयार हुई हैं, हम सर्फ उने ही consider करेंगे, जो imported वाली item है भया हमारे देश में तो तयार हुई नहीं, तो आपको उसको यहां पर बाहर निकालना पड़ेगा, फिर आप बोलेंगे sir export का क्या करें, तो आप खुरी सोचिए, अब यह ऐसी services, यह ऐसे goods हैं, जो कि हमारे देश में तयार किया गए, ना business दौरा उसके ओपर खर्चा किया गया, ना personal consumption में वो आया, ना सरकार दर उसके ओपर खर्चा किया गया, तो आप उस component को यहां पर add कर लीजिए, ठीक है, तो इसे हम क्या कहते हैं, कि net export of goods and services, जिसका मतलब यहां पर क्या है, कि आप जितना आपका export का number है, उसको यहां पर रखिए जितनी आपकी final value है, और imports उसे subtract कर लीजिए, दुबार repeat करता हूँ, import company क्यों consider नहीं किया, क्योंकि ये चीज़े हमारे देश में तयार हुई ही नहीं है, बहार से लाई गई है, तो अकर in particular तीन scenarios में से, किसी प्रकार का खर्चा इन imported products के उपर किया गया है, उसे बहार निकाल दीजिए, बट exports हमारे देश में तयार हुए, इन तीनों द्वारा उस चीज़ के उपर खर्चा नहीं किया गया, क्योंकि ये बहार देश में चलेगे, बट बने हमारे देश में, तो इसे यहाँ पर add करना ही पड़ेगा, तो दोनों का account मिलेंगे, तो हमारा net export of golden services यहाँ पर तयार हो जाएगा, तो इस तरीके से आपका expenditure method वहाँ पर use किया जाता है, फिर आती बात कि GNP और GDP, दोनों के बीच में क्या difference है, कि भाया जब national word जोड़ गया ना यहाँ पर, जब national word यहाँ पर जोड़ गया, तो आपको यहाँ पर देश के लोगों को यहाँ पर preference देनी है, तो GNP basically क्या estimate लगाता है, it is the total value of final product and services, जो की एक particular time period में यहाँ पर तयार की गी है, by the means of production, किसके थूँ, जो की country के residents तो और यहाँ पर own की जाती है, तो मान लिजिए अगर कोई भार का व्यक्ति है, भार का व्यक्ति देश में अंदर आएक यहाँ पर काम किया जा रहा है, कुछ पैसा वो generate कर रहा है, तो वो GNP का हिस्सा यहाँ पर नहीं बनेगा, बट वो GDP का हिस्सा बनेगा क्यों? क्योंकि उसने हमारी देश की boundary में रहके उस goods का निर्मान किया है ठीक है जी? तो GNP और GDP के case में जब GNP की बात आती है तो आपको nationality को यहाँ पर priority देनी है तो यह formula वहाँ पर use के जाता है GDP is equal to तो आपका GNP minus net factor income from abroad कि यहाँ पर हम बाहर की देशों के अगर कोई हमारे भाई बंदू हैं हमारे citizens हैं बाहर जाके काम कर रहे हैं बाहर से पैसा ले रहे हैं उनकी जो income है उसे भी हम यहाँ पर consider करेंगे बट हमारे देश में अगर बाहर के लोग आके काम कर रहे हैं तो उसको हमें बाहर निकालना पड़ेगा। तो GDP का जब हमारे पास नंबर आ चुका है, उसमें से आप क्या कीजिए, आप उसमें ये Net Factor Income From Abroad यहां पर आड़ कर दिजिए। तो क्या है आपकी Net Factor Income From Abroad? Simple example के तौर पर यहां पर समझते हैं, कि माल लीजिए, Factor Income जो की Receive हुई है अबराट से, कि हमारे देश के लोगों ने बाहर जाके काम किया, थोड़ा बात पैसा यहां पर कमाया, तो माल लेते 400 पेनों ने यहां पर कमाया, दूसरे केस में भी 400 पेन के दोरा कमाया गया, अब बाहर के लोगों ने अगर हमारे देश में आके कुछ काम किया है, हमारी Companies के लिए हां पर काम किया है, तो हमें वो पैसा पे भी करना पड़ा है, तो पहले केस में अगर आपको वो 300 है, और दूसरे केस में वो बढ़ जाता है, 600 हो जाता है, तो आपकी जो net factor income from abroad है वो क्या कहती है कि आप जो income receive कर रहे हैं बाहर से उसमें से जितनी income आपने बाहर के लोगों को पे किये उसे subtract कर लिजे और उसके थुरू आप अपना final result यहाँ पर निकाल सकते हैं तो अगर net factor income from abroad positive है तो उसका मतलब क्या है कि हमारे देश के लोगों ने बाहर जाके काम किया है अच्छी income वहाँ पर generate की है बलकि जो बाहर के लोग थी वो तो नहीं यहाँ पर generate नहीं करता है बट अगर negative आगे तो मतलब बाहर के लोगों इन इंडिया में आके जादा पैसा यहाँ पर कमाया है हमारे लोग बाहर जाके नहीं कमा पाए तो जागर आपका NFIA यहाँ पर negative बन जाता है तो उसे हम क्या मानेगे कि it is kind of a bad for economy कि हम बहुत जादा इस तरीके से एक अच्छी situation में नहीं है हमें जादा पैसा कमाना जीए बाहर से अगर वो positive वारा तो it is considered good for the economy तो यह तरीके से अगर मैं GNP की बात करूँ कि GNP अगर मैं को यहाँ पर derive करना है तो मैं क्या कहूँगा कि GDP plus net factor income from abroad अगर मेरे पहले case में GDP यहाँ पर 1000 रुपे की थी और net factor income from abroad मेरी यहाँ पर positive 100 रुपेज की आ रही इसको आपको मद्यनजर जरूर यहाँ पर रखना है तो please इस concept को register कर लिजेगा अपने दिमाग में फिर एक GNI के concept भी आता है और GDP का भी आता है GNP का भी आता है तीनों के बिश में differentiation भी कई बार पूछ ली जाता है तो अगर थोड़ा सा समझें तीनों के concept को ए दो तो आपको clear हो गयोंगे GNI basically यहाँ पर क्या कह रहा है कि हमारे देश के लोगों के दौरा कितना पैसा यहाँ पर कमा जा रहा है देश में कितना पैसा यहाँ पर आ रहा है उसको हम यहाँ पर consider करते है कि देश में कितना पैसा यहाँ पर आ रहा है वो आपका GNI है अब वो देश के लोगों के दौरा आ रहा है बाहर के लोगों के दौरा है वो हमारे लिए matter नहीं करते है देश में आ रहा है तो GNI का concept यहाँ पर बन जाए तो जब भी GNI की बात होगी तो आपको यहाँ पर अगर income की बात हो रही है तो gross को आपको priority देनी है product की बात हो रही है तो वहाँ पर nationality को यहाँ पर priority देनी है तो बहुत ही simple सा table है इससे आपके बहुत सारे doubts यहाँ पर clear हो जाएंगे कि GDP, GNI और GNP तीनों के वीश में का difference है अगर हमारे देश के लोगों के दोरा यहाँ पर पैसा earn के जा रहा है तो जो हमने formula वहाँ पर देखा expenditure का consumption plus investment plus government spending plus net exports तो तीनों के case में तो वो हमारे देश के लोगों के दोरा कमा जा रहा है हमारे देश में रहकर ही कमा जा रहा है तो easily वो add हो जाएगा अगर बहार के लोगों के दोरा हमारे देश में आके काम के दोरा है तो वो GDP का हिस्सा बने है क्यों कि हमारे देश की boundary के अंदर गात रहते हुए काम कर रहे है बट GNI का हिस्सा वो कब बनेगे मैंने क्या बोला in case मे अगर उग देश में पैसा लेके आ रहे है अगर देश में पैसा लेके आ रहे हैं मतलब देश में अगर कमा रहे हैं और देश के ओपर यहाँ पर खर्च कर रहे हैं देश के services का यहाँ पर लाब उठा रहे हैं तो हम उन्हें यहाँ पर include कर लेंगे included if spent in the country US का बंदा आया यहां कर किसी कंपनी में काम कर रहा है अगर उस भाई ने यहीं पर आके छोले बटूरे खाये कहीं पर जाके तब उसे हम ग्रॉस नाशनल इंकम में यहाँ पर आड़ करेंगे concept है हालनकि हमारा जो जो यहाँ पर प्रेफरेंस देनी है तो जितना मरजी पैसा यहाँ पर कमा ले हम उसे यहाँ पर include नहीं करेंगे सारी चीज़ों को exclude कर देंगे as per the formula of the net factor income from abroad फिर आदी बात residents out of the country देश के लोग हैं बाहर जाके रह रहे हैं अगर बाहर जाके रहे हैं बाहर जाके अगर कोई income earn कर रहे हैं तो वहाँ जाके उन्होंने कुछ ना कुछ पैसा कमाया होगा वहाँ जाके उनकी दौरा कोई गो खेले यहां पर gross national income में जहां मर्जी सार है बस पैसे को देखना है अगर वह पैसा वापिस भेजते हैं तब उसे हम include करेंगे बट जीनपी केस में क्या बोला देश के लोग हैं कहीं पर present हो कोई पैसा उनके दोरा कमाया जा रहा हो हम उसे definitely यहां पर include करेंगे जैसे के NFIA में हमने देखा था अच्छा foreigner है बाहरी काम कर रहा है बाहरी कमा रहा है तो उससे तो हमारा को लिना देना ही नहीं तीनों parameters में हम उसे यहां पर exclude कर देंगे तो I hope यह जो particular concept है यहां पर आपका clear हो गया GDP, GNP, GNP उन तीनों के बीच में क्या यहां पर relationship है चलिए आगे बढ़ते हैं फिर आती बाद factor cost और market price की तो देखे जब भी कोई product यहां पर तयार होता है किसी भी factory में तयार हो रहा है ठीक है फिर फाइनली कहां जाएगा market में जाएगा market में जाएगा तो बीच में कुछ-कुछ उसके पर taxes वहां पर लगाए जाएंगे ठीक है कुछ subsidies वहां पर avail कर सकता है वह तो यह जो टाक्स और सबसेडीज हैं इनको आप account में यहां पर लेंगे किस प्रकार से कि अगर वह product यहां पर तयार हो गया है और वह factory की गेट पर वहां पर बैठा है तो मतलब वह factor cost वहां पर लेके बैठा है जिसमें हमने कौन-कौन से confidence कि कि कितना labor wages वहां पर अब लेके टाक्सिज या फिर सब्सेडी अलरीडी पेड है उसको में यहां पर account में फिर final cost उसकी वहां पर निकलेगे फिर फाइनल फैक्टरी की cost है फैक्टरी की गेट पर इतने उसकी cost पर रही फिर उसको transportation टाक्सिज सब कुछ लगा कि मार्केट में कितने बिकर है वहां आपका market price यहां पर रहेगी फैक्टरी की गेट पर एक product की cost यहां पर 100 रुपए फिर उसके उपर additional taxis यहां पर कितने के लगाएगे 20 रुपए के लगाएगे बट उस product पर 10 रुपए की subsidy भी थी तो वह minus हो जाएगी finally तो वह आपका market में जाके कितने का बिकेगा 110 का तो यह आपका factor cost से market price की बीश का difference है यह कैसे relationship draw के जाता है तो market price is equal to factor cost प्लस जो indirect taxes वहां पर लग रहे हैं and minus subsidies जो वहां पर अवेल की जा रही है तो यह simple सा concept है अच्छा जो मैंने उस ट्रेम आपको वहां पर कहा था GDP की जो definition वहां पर हमने देखी थी तो उसमें दो terms वहां पर use हुई थी एक थी market value और एक थी दूसरी monetary value ठीक है market value अगर आपका GDP at market price calculate किया गया है तब हम उस value को वहां पर तब इस term को हम यहां पर use करते हैं कि GDP at market price is equal to the market value of all the goods and services जो कि हमारे देश में produce किये गए है but GDP at factor cost आपकी final monetary values की represent कर रहा है कि actually मैं इस product को बनाने के लिए पूरा पैसा कितना लगा एक तरीके से जिसमें profit भी यहां पर डाल दिया हमने अपने producer का जिसको और पैसा वहां पर कमाया गया है तो इस तरीकी का इस तरीकी की terminology का भी बिलकुल यहां पर ध्यान रखना है चलि तो आप net factor from income को जो आपकी abroad से उसको यहां पर account में लिजिए कैसे आपको market price से factor cost पर आना है तो market price में से आप जो आपके net indirect taxes जो क्या represent करता है कि taxes minus subsidies ठीक है net indirect taxes उसको आप निकाल दीजिए आपका factor cost यहां पर आजएगी कैसे आप थोड़ा quick revision है net से gross पर जाना है कि net deposition add के ल personal income के बारे में कि personal income का concept यहां पर क्या कहता है तो basically personal income represent करता है national income अब ध्यान रखना minus undistributed profits मैं यहां पर क्या कह रहा हूं कि हमारी जो total national income है पहली बात national income किस concept से यहां पर निकालते हैं हम निकालते है NNP at factor cost बहुत सारे experience इस चीज़ पर साथ थोड़ा कह सकते हैं कि नहीं ह यहां पर GNI को preference देते हैं उस तरीके से calculation करते हैं नहीं कि भी यह national income उस तरीके से त्यार किया जा रहा है लोगों की दौरा यहां पर totally कितना पैसे यहां पर कमाया जा रहा है वह आपका national income यहां पर आ जाएगा अच्छा उसमें से आप निकाल दीजिए undistributed profits undistributed profits यहां पर निकाल दीजिए एक तरीके से कौन से profits हैं कि firms और governments द्वारा या government के enterprises द्वारा यह पैसा कमाया तो गया है बट यह distribute नहीं किया गया among the factors of the production मतलब इन्होंने अपने wages वहां पर नहीं बढ़ाए या किसी तरीके से salary वहां पर नहीं बढ़ाए उस तरीके की कोई भी यहां पर changes नहीं किये यह जो undistributed profits है यह उन्होंने खुद के लिए retain करके रख लिए कि बाद में कल को अगर खर्च यहां पर pay करना पड़ेगा ना उसे हम बहार निकाल देंगे बट अगर यहां पर किसी प्रकार की transfer payments की गई है अब transfer payments आप कहेंगे कि sir यह क्या चीज है तो transfer payments जैसी कि आपकी subsidies है आपकी pension है यह उस प्रकार की payment है जिसके लिए exchange में कोई भी goods and services transact नहीं कर रही है अगर मुझ इसलिए मैं यहां पर income generate कर पा रहा हूं बट अगर मुझे pension मिलेगी कल को कि मैं retire हो चुक हो कोई काम दोना मेरे पास नहीं बचा है तो उस case में तो वो pension है वो तरह की transfer payment है उसकी बदले में मैं कोई भी चीज यहां पर तयार नहीं कर रहा है बस बैठ रहा हूं और खा रहा ह ठीक है जी तो जो transfer payments हैंगी इंदी एंड कहीं न कहीं किसी न किसी की income का हिस्सा बनेगी न वो उनकी दोरह तो पैसा खर्च किया ही जाएगा न उनकी तो income का हिस्सा वहां पर बन जाएगी अब ये जो transfer payments हैं ये GDP का हिस्सा नहीं बनती कारणवश जैसे मैं आपको बताया क् किसी भी प्रकार की goods and services तयार नहीं हो रही हैं ये पैसा जब दिया जा रहा है तो कोई यहाँ पर production नहीं हो रही है ठीक है GDP का हिस्सा नहीं बनता बट personal income का यहाँ पर हिस्सा ये बन जाता है ये transfer payments अगर किसी भी तरीके से सरकार या firms दोरह यहाँ पर की गई हैं तो किसी न या सरकार ने अपने खुद के पास return कर ली कल को देखेंगे कहां पर खर्चा करना है कल को काम आएगा हो सकता है किसी प्रकार का buffer यहाँ पर maintain कर रहे हो तो definitely उसे हम बाहर निकाल देंगे ठीक है corporate tax payment की जा रही है सरकार को payment जा रही है ठीक है जी किसी प्रिकार का यह जो पैस अगर मेरी personal income यहाँ पर 50,000 रुपए की हो जाती है ठीक है 50,000 पर मेरी personal income है अब भया मेरे उपर भी तो कुछ में कुछ liabilities होंगी मुझे tax भरना पड़ेगा तो TDS मालता हूं कि मैं अब 5000 का TDS यहाँ पर कट जाता है 10% के साब से ठीक है अभी TDS यहाँ पर कटना है अब सरक कितना मेरे पास 44,000 तो यह जो 44,000 है यह personal disposable income यहाँ पर रहेगी अब यह मेरे उपर है कि मैं इसको कैसे यहाँ पर खर्च करना जाता हूं ठीक है तो personal income में से आप personal tax payment जो आपकी है उसे बाहर निकाल लीजी और जो भी आपकी non-tax payment से किसे प्यार के fines गर अगर यहाँ पर आ कहीं न कहीं aggregate demand में overall demand में इनके दौरा push भी देखा जाएगा क्यों कि इनकी दौर आप अगर disposable income जाद है अगर मान लीजी इस तरी किसे मेरे disposable income यहाँ पर साल भर में 70,000 हो जाए तो मतलब मेरा खर्चा भी बढ़ेगा न जैसे tax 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 मैंने pay कर दे सब कुछ मेरे liability यहाँ पर खत organization बाहर निकाल दी आपका NNP at market price यहाँ पर आ गया market price से हम क्या कहेंगे कि भईया आपको यहां indirect taxes जो आपने pay किये हैं उसको बाहर निकालना पड़ेगा national income में से आपके undistributed profits, corporate tax, transfer payments इन सभी को यहाँ पर account मिली आपके अस personal income आगी personal income में से आपने जो आपकी tax payments है, non-tax payments है उनको यहाँ पर डाल दी आपके अस personal disposable income आगी तो यह transition है GDP से personal disposable income का जो कि आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है फिर आप यह last button on the list, gross value added, तो gross value added यहाँ पर क्या चीज़ है gross value added यहाँ पर क्या समझाता है, simple सा concept है अब मान लीजिए, जैसे हमने factory की बात की थी न, कि उस factory ने कोई product यहाँ पर तयार किया ठीक, उसको market तक यहाँ पर लेखे गया, बट factory ने अगर कोई product तयार किया तो उसमें कुछ ना कुछ तो raw material यहाँ पर use किया ही होगा न अब मान लीजिए, जैसे factory बिसकट की है, एक carton ने बिसकट को यहाँ पर तयार किया जिसकी value 100 रुपे थी, अब GDP तो आगी, यहाँ जी भईया, 100 रुपे का value यहाँ पर तयार हुआ है ठीक है, बट इस product को बनाने के लिए, आपका कुछ ना कुछ यहाँ पर input तो लगा होगा न तो मान लेते हैं, एक थैली थी आटे की जो कि इस product को बनाने के लिए, आटे के बिसकुट से हैं, तो उसके लिए, एक थैली आटे की थी, एक 10 किलो का आटा था जो की यहाँ पर use हुआ और 10 किलो के आटे की जो कीमत थी, वो 40 रुपे की थी, तो यहाँ पर GVA method यहाँ पर क्या कहता है, कि इस factory दोरा, इस factory दोरा net gross value addition कितने का किया गया, मतलब इसने final good तयार किया 1000 रुपे का, बट इसने 40 रुपे के raw material भी use किया, तो इसके दोरा final value addition कितने की हुई, वो ही 60 कितनी value की goods and services हमारे देश में produce की गई है, यह simple concept यहाँ पर gross value added का कहता है, जो कि आपका output method भी है, third method of computing to GDP, जिसमें हमने output minus intermediate consumption यहाँ पर रखी, और उसके साब से हमारा GVA की value यहाँ पर आ गई, लेरे हैं चीज, तो यह simple सी कहान यहाँ आपको ध्यान रखे, तो GVA आपको एक खर्च किया रहा है, खर्च जो किया जा रहा है, वो लोगों की demand को represent कर रहा है, तो GDP आपको demand सेंट का जो perspective यहाँ पर दिखाता है, तो RBI पहले GVA methodology यूज करता था, अब उनके दोरा GDP based measure यहाँ पर use करता है, growth estimates calculate करने के लिए, पर इसमें भी अब तीन तरीकी cost आती है, एक आती है, आपकी factor cost आती है, आपकी basic prices और तीसरी आती है, आपकी market prices पर, ठीक है, तो factor cost मैंने क्या कहा था, कि जो final product पूरा तयार होके आपका वहाँ पर बन चुका है, ठीक है, वो आपका factor cost यहाँ पर आ जाएगा, बट उस product के उपर आपने कुछ ना कुछ production taxes भी दिए होग ठीक है, अगर उसके लिए आपको subsidy मिल गी होगी, तो आपको उसको subtract यहाँ पर करना पड़ेगा, क्यूंकि आपकी input cost यहाँ पर कम होगी, जब taxes आपने pay की है, माल लिजे 100 रुपे का आपका final value यहाँ पर gross value तयार हो जाती है, factor cost पे, कि आपकी final value उतनी हाती है, अगर आपन basic prices, but basic prices फिर आप market price पर तक कैसे पहुंचोगे, कि definitely अब आपने कुछ न कुछ किसी प्रकार के, मैं माफी चाहूँगा, यह आपके production नहीं, product रहेंगे, product taxes as well as, आपकी production subsidies है, उसको यहाँ पर जहां रखना है, कि आपने वहाँ पर उस product को बाहर लेके जाने के लिए, market तक ल आप एक होंगे, जितने भी आपके रहेंगे, वो add हो जाएंगे, 95 का था, यह जितने भी value थी, यह 20 रुपई की यहाँ पर आगी, but product के उपर subsidy आशाच अवेल नहीं थी, 5 रुपई की subsidy यहाँ पर मिल रहे थी, 95 से 20 रुपई आपका यहाँ पर 115 रुपई की value बन गी, उसक basic price से आप market price तक कैसे पहुंचेगी, product taxes और product subsidies को यहाँ पर include करना, यह basic सी कहानी ही, आपकी overall जो भी चीज़े हमने यहाँ पर देखी, पूरी national income accounting, बहुत क्रिस्प फॉर्माट में आपको यहाँ पर समझाने की कोशिश किये, हालंकि जब हमारे foundation batches रहें तो वहाँ पर approximately एक database year यहाँ पर change कर दिया गया था, दोहजा चार पांच का use हो रहा था, अब 2011-12 का यहाँ पर use हो रहा है, apart from that, अब हम जो calculation करते है, market prices पर करते है, factor cost पर नहीं करते, gross value added methods यहाँ पर आपका use किया जाता है, industry wise estimates त्यार करने के लिए, and apart from that, MCA 21, यह जो आपका एक initiative है, सरकार का जो एक तरीकिका आपका, एक database यहाँ पर तियार के जाए, जिसमें सभी companies का, यह सभी जितनी firms, entities हैं, जो कि इंडिया में operate करे हैं, सभी का data यहाँ पर capture किया जाता है, तो यह recent changes यहाँ पर किये गए है, तो यह थी पूरी कहानी, national income accounting related, आपके लिए simple सा homework यहाँ पर मैं क्या indirect taxes से जादा यहाँ पर बढ़ जाए, अगर subsidies की value indirect taxes से जादा यहाँ पर बढ़ जाए, तो उस case में market price की value जादा रहेगी यह factor cost की value जादा रहेगी, तो इस चीज़ को जुरूर एक बार जाके देखेगा, ठीक है, थोड़ा calculation करके देखेगा, शायद थोड़ी चीज़े revise हो है, ठीके जी, आपके FLTs भी यहाँ पर add के गए, तो टोटल जो cost आपके particular course की 25 रुपए यहाँ पर कर जी जा चुकिए, round two है बहुत मज़ीक है, तो अगर आपको लगते है कि आपको पूरा as a, यहाँ पर course यहाँ पर avail नहीं करना तो आपके individual courses की option भी यहाँ पर available है, and apart from that FLTs भी यहाँ पर तीन available है, जो कि आप 490 रेन में available कर सकते हैं, अगर आपके testing में किसी प्रकार के भी तक देखके चरव रही हो, and अगर economy का session यहाँ पर आपने चाहते हैं कि आप पूरा दुबारा से एक बार दुबारा revise यहाँ पर कर लें, तो definitely वो भी आपके पास हो, यह यहाँ पर clear करने के लिए, and again, थोड़ा सहीम बरते रहेगा, सेयत का ध्यान रखेगा, पूरी कोशिश करिएगा, किसी प्रकार से undue pressure यहाँ पर नहीं लेना है, जो कि आपके लिए किसी भी तरीके से counterproductive यहाँ पर हो सके, clear, so that will be all, all the very best, have a good preparation.